हेलो एवरीवन, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। एक सवाल सबसे बड़ा मन में आता है, NOTIFICATION आया अभी IBPS RRB PO clerical का। इसके लिए मैंने एक फाउंडेशन कोर्स निकाला वन डबल नाइन का। अगर आपने वो नहीं देखा, जाइए मेरे चार धमाके देखिए, आपको बहुत बेनिफिट होगा। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर आपने ये चार धमाके नहीं देखे तो आपने कुछ नहीं देखा, समझ लीजिए आप मतलब अभी बहुत दूर हो तैयारी से। तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि जो ये चार धमाके मैंने लॉन्च किए Banking Wallah यूट्यूब पर, जाके इनको देखो और अपना एक फीडबैक जरूर देना। अब टॉपिक पर वापस आते हैं, क्या मुझे किसी और स्टेट से ये फॉर्म भरना चाहिए? इस तरह के वीडियो पे बहुत सारे लोग यूट्यूब पे वीडियो बनाएंगे, आप समय देके खराब भी करोगे। मैं समय खराब नहीं करना चाहता, इसलिए मैं सीधे एक बंदे से आपकी बात कराता हूं। एक लड़की जिसका सिलेक्शन लास्ट ईयर हुआ था ऑफिसर स्केल वन में, वो राजस्थान से बिलोंग करती है और उसने गुजरात से भरा। तो मैं सीधे उसी से कॉल करके पूछ लेता हूं कि भाई उसने ऐसा क्यों किया, फायदे नुकसान क्या होते हैं, आपको एक क्लैरिटी होगी, सही है ना। चलो कॉल लगाते हैं, फिर मैं VACANCY पे भी आऊंगा, किस राज्य की कितनी VACANCY है। तो मैं सीधे कॉल कर ले रहा हूं। चलो हेलो, हाँ आरती, आवाज आ रही है आपको मेरी?
हाँ हाँ आ रही है सर।
तो आरती, मैं अभी लाइव हूँ, मतलब सेशन में एक रिकॉर्ड सेशन चल रहा है। तो इसमें तुम सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि आरती तुम हो कहाँ से?
मैं राजस्थान में बीकानेर से।
राजस्थान बीकानेर से। और अभी तुम जॉब कहाँ कर रही हो?
गुजरात में, सौराष्ट्र।
गुज-, गुजरात में सौराष्ट्र। और किस पोस्ट पे जॉब कर रही हो?
Officer scale one.
Officer scale. तुम्हारा लास्ट ईयर सिलेक्शन हुआ था।
हाँ जी सर।
अब मुझे ये बताओ, राजस्थान से तुमने फॉर्म क्यों नहीं भरा, तुमने गुजरात से फॉर्म क्यों भरा?
वो सर ये था कि राजस्थान की कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई चल रही है अभी, और जल्दी जॉब चाहिए थी, और मुझे लग रहा था कि मैं जितने मार्क्स से अभी रह रही हूँ वो मैं गुजरात से निकाल सकती हूँ, तो सर मैंने गुजरात से फिल कर लिया।
ओके। ओके, तो तुम्हारा ये पहला अटेम्प्ट था या इससे पहले भी तुमने अटेम्प्ट दिए थे?
लास्ट ईयर दिया था, उसमें थ्री भी नहीं निकला, इस बार हो गया।
अच्छा, ओके, अच्छा, तो ये बताओ कोई चैलेंजेस तुम्हें वहां पे आ रहे हैं, जैसे तुम राजस्थान से हो, गुजरात में तुम जॉब कर रही हो, कोई चैलेंजेस तुम्हें लग रहे हैं कि यार अगर मैं स्टेट चेंज नहीं करती, राजस्थान से ही भरती, मतलब, मतलब ये बेसिकली गाइडेंस वीडियो है, तो मैं तुमसे इसलिए जानना चाह रहा हूँ क्योंकि तुमने ये चीज की है, इसलिए तुम बच्चों को अच्छा गाइड कर पाओगी।
सर ये है कि मतलब हमें लगे कि हम हमारे स्टेट से निकाल सकते हैं तो हमें वहीं से फिल करना चाहिए, और एक दो नंबर हमें ऊपर नीचे लगता है और हम अदर स्टेट से पहले जॉब ले सकते हैं तो सही है।
ठीक है,
और सर हमें हमारे स्टेट से भी क्या पता घर के पास मिले ना मिले, तो यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, घर जैसा ही माहौल रहता है, बाहर भी सब कुछ सही चल रहा है।
सही बात है।
और इस बार मैं फिर से यही राजस्थान से फिल करने वाली हूँ फॉर्म, एक साल या बार।
अच्छा, इस बार तुम आरआरबी का फॉर्म फिर करोगी है?
हाँ, ऑफिसर स्केल वन का करूंगी फिर, क्लर्क का नहीं करूंगी।
बढ़िया बढ़िया, नहीं नहीं बढ़िया, क्लियर करना भी नहीं चाहिए। अच्छा आरती, मुझे एक बात और बताओ, तो जैसे गुजरात की लैंग्वेज भी हिंदी और कौन सी गुजराती है, तो तुम्हें फिर लैंग्वेज का इश्यू नहीं आया?
हाँ जी।
सर यहाँ जो हमारे साथ वर्किंग जो कलीग्स होते हैं ना, वो हमें काफी हमारे साथ कोऑपरेट करते हैं।
अच्छा।
जो भी कस्टमर हमारे सामने आते हैं उनसे गुजराती में बात करनी सिखाना, उनको कस्टमर को समझाना, हमें समझाना, काफी हेल्प करते हैं सर। हमने ये चीज देखी है यहाँ, हमें ये नहीं लगता कि लैंग्वेज का इशू कुछ आएगा, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ।
अच्छा। अच्छा अच्छा, तो एलपीटी वगैरह हुआ था तुम्हारा या फिर नहीं हुआ था?
अभी तक नहीं हुआ, वो सिक्स मंथ के बाद होता है। अगर एलपीटी में हो जाए कि फर्स्ट टाइम में हमने क्लियर नहीं किया तो उसका हमें सेकंड ऑप्शन भी मिलता है।
हाँ।
और सर छह महीने के बाद फर्स्ट एलपीटी होता है और जो हमारा सेकंड होता है वो साल भर के बाद में होता है। तो साल भर में तो कोई लैंग्वेज हमें आ ही जाती है, तो उसका कुछ इश्यू नहीं लगता मुझे।
अच्छा अच्छा, तो ये था मतलब कि आपका सिलेक्शन हो गया मान लो, तो एलपीटी छह महीने बाद होता है
हाँ जी। हाँ, छह महीने बाद होता है।
और छह महीने तक मतलब आपकी जो लैंग्वेज है उस पर आपको ये कॉपरेट करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी सर।
अच्छा, मान लो सपोज करो किसी बच्चे ने कर्नाटक से भर दिया, तो फिर कर्नाटक वाले के साथ क्या होगा?
हाँ जी सर, वहाँ की जो लैंग्वेज है वो भी सेम ही रहेगी कि जो जैसे लैंग्वेज वहाँ यूज होती है, वहाँ के कलीग्स उनको हेल्प करेंगे, उनको बताएंगे भी ऐसे ऐसे कस्टमर के साथ बात करना है।
हाँ। अच्छा
मुझे तो सर छोटी छोटी बातें बताते हैं कि इसको गुजराती में ऐसे बोलते हैं, कस्टमर से आप ऐसे बात करो, ऐसे बात करो, तो हमें कोई इश्यू नहीं होता।
चलो बहुत चलो नहीं बढ़िया आरती, तुमने ये बहुत अच्छी बात बोली कि अगर जॉब जल्दी लेनी है तो आप ये स्विच कर सकते हो, अच्छी बात है।
हाँ जी सर, हाँ जी सर.
चलो बहुत बहुत धन्यवाद तुम्हारा। और बाकी चलो हाँ हाँ थैंक यू.
Sir thank you, happy birthday sir अगेन.
मैंने तुम्हारा मैसेज पढ़ा कि लास्ट ईयर मैंने तुमसे कहा था कि जॉब तक सिलेक्शन ले लेना है।
हाँ जी, आपके बर्थडे पे आपको ये गिफ्ट चाहिए था स्टूडेंट से।
<laughs> नहीं ठीक है आरती, तुम मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे तुमसे बात करके, और बाकी तुम ऐसी मेहनत करते रहो और आगे जाओ, मेरी शुभकामनाएं तुम्हारे साथ है।
हाँ जी सर, अभी भी मैं आपको ही फॉलो करने वाली हूँ और इस साल भी मैं कोई ना कोई एग्जाम निकाल लूंगी पीओ का, स्पेशली क्लरिकल का नहीं पढ़ना।
परफेक्ट, बिल्कुल। नहीं नहीं, क्लरिकल में टाइम वेस्ट नहीं करना, पीओ की तैयारी करो, ठीक है?
हाँ जी sir, okay thank you.
चलो all the best. तो देखो मैं आपसे वही मैं कह रहा था, अगर मैं आपको अपनी राइस दूं कि ये कर लो वो कर लो, नहीं, मैंने स्टूडेंट से कॉल लगाई, उससे पूछा, आपने सुना उसकी कन्वर्सेशन, अब आप यहाँ पे खुद डिसाइड करना। मैं फिर बोलूंगा, मैं फिर आपको डाइवर्ट नहीं कर रहा हूं ना मैं मोटिवेट कर रहा हूं। आप समझदार बनिए, सतर्क रहिए, थोड़ा जागरूक बनिए, अवेयरनेस अपने अंदर लेके आइए, किसी को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। मेरे को आपने सुना, आपने जाना, मेरे खुद के एक व्यक्तिगत व्यू है कि यार मैं अपने राज्य में नौकरी करूंगा, उसका कहना ये कि यार अगर अपने राज्य में भी नौकरी मिलती तो बहुत दूर थोड़ा मिलती, इससे अच्छा मैं गुजरात में हूं, अब मैं एक नौकरी मुझे मिल गई, इस साल मैं राजस्थान से फिर भर लूंगी। तो आपको समझदार होना है कि अब VACANCY पे बात करते हैं ना, लंबा नहीं खींचते वीडियो को। तो VACANCY अगर आप देखेंगे आंध्र प्रदेश में VACANCY इतनी इतनी है। आप देखो बेसिकली जो ये ग्रामीण बैंक होते हैं, आपको पता चल चुका है कि लैंग्वेज मुझे तो आज ही पता चला कि एलपीटी छह महीने बाद होता है। I thought कि at the time of DV करवा लेते हैं। तो आपने देख लिया आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, हर राज्य की अपने अपने ग्रामीण बैंक होते हैं। किसी राज्य में दो हैं, किसी में एक है। जैसे आंध्र प्रदेश में तीन ग्रामीण बैंक है, उसकी कट ऑफ कैटेगरी वाइज दे रखी है आपको, ठीक है भाई।
अब ये चुनाव आपका है कि आप किस राज्य से फॉर्म भर सकते हैं। ये आप इस पे खुल के सोचिए, इस पे समय लीजिए, बात कीजिए अपने पेरेंट्स से कि आपको कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है। मुद्दा बस एक ही चीज का है, नौकरी लेने का। आप एक स्टेबल हो जाते हो, एक नौकरी ले लेते हो, कॉन्फिडेंस अपने आप बढ़ जाता है सर। अब उस लड़की को आप देख रहे हो, now she is very confident कि वो ऑफिसर स्केल वन पे जॉब कर रही है, घर से शायद काफी दूर है, बट हो सकता है कि वो कॉन्फिडेंस से वो इस साल फिर एग्जाम निकाल ले और वापस अपने घर आ जाए। तो नौकरी जल्दी लेना मकसद है, मकसद ये नहीं कि घर पे लेनी है, ठीक है सर। तो ये आपके मल्टीपर्पज क्लरिकल का एक बार पूरा का पूरा मैं फटाफट से दिखाता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले लो। ये देखो पंजाब, राजस्थान, देखो राजस्थान में एक सौ पिचानवे VACANCY है ना। गुजरात की भी एक बार देख लेते हैं भाई, जब गुजरात का जिक्र हो ही रहा है कि कितनी होती है, तो गुजरात में इस पर केवल 94 ही VACANCY है, है ना। आप देख सकते हो, चॉइस आपके पास है। और ये आपके पूरे उत्तराखंड में आप देखोगे एक सौ सत्ताईस VACANCY है। बहुत सारे लोग जो यूपी वाले उत्तराखंड से भरते हैं, क्योंकि आपको दिखाई दे रहा है कि यार मुझे ऐसा समझ आ रहा है कि उत्तर प्रदेश में केवल पांच सौ उनतालीस VACANCY और उत्तराखंड में इतनी बताओ। और वेस्ट बंगाल में आप देखोगे, वेस्ट बंगाल में भी चार सौ से पाँच सौ से ज्यादा VACANCY है। तो ये चयन सिर्फ आपका होने वाला है कि आप किस राज्य में जाके नौकरी कर सकते हो। ये क्लरिकल की थी, मैं पीओ की बात करता हूँ। पीओ में VACANCY जो आई है हमारी वो चौबीस सौ अस्सी VACANCY आई है, ढाई हजार के लमसम, ठीक है। हो सकता है कि कुछ VACANCY बढ़ जाए, उम्मीद है कहीं कहीं पे एनआर लिखा है तो शायद उसके बढ़ने की उम्मीद है, लेकिन मैं एक बार देख लेता हूं फिर से। आंध्र प्रदेश में इस बार बहुत VACANCY दिख रही है मुझे तो, पीओ की भी और क्लरिकल की भी। और बाकी आप STATE WISE देख लीजिए, गुजरात में कितनी है, पचासी है। हरियाणा में कितनी है आप देख सकते हो, हिमाचल प्रदेश में देख सकते हो, कर्नाटका में भी VACANCY इस बार अच्छी आई है, तो कर्नाटका बहुत अच्छी, आंध्र प्रदेश में अच्छी VACANCY आई जो मुझे पर्सनली दिख रही है यहाँ पे। महाराष्ट्र में भी VACANCY अच्छी है, मैं पीओ की बात कर रहा हूँ, और केरला में भी। तो मतलब कुछ ये वाले जो राज्य है ना, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ऐसे जगहों में VACANCY ज्यादा है जहां से लोग शायद ग्रामीण बैंक की तैयारी या तो कम करते हैं या फिर वहां पे उतना अवेयरनेस नहीं है। जैसे आप देखोगे बिहार हो गया, यूपी हो गया, जितना भी ये वाला जो एरिया है यहाँ पे काफी लोग तैयारी करते हैं। इधर VACANCY में यूपी का देख लो आप, यूपी में कितनी VACANCY है भाई पीओ की, जरा एक बार देखना। उत्तर प्रदेश में अगर मैं पीओ की बात करूं तो जहां तक मुझे दिखाई दे रहा है कि कितने हैं अभी उत्तर प्रदेश में, तीन बैंक हैं, आर्यव्रत, बड़ौदा और ये। मतलब आप देखोगे केवल पंद्रह और सात बाईस, मतलब दो सौ तीस VACANCY है केवल। सोचो यूपी में दो सौ तीस ही है बस, जबकि काफी सारे लोग होते हैं, मतलब यार यूपी की जनसंख्या बोलते हैं भाई साहब बीस करोड़ है, उस हिसाब से तो यार कमी है। तो आप देख सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर लोग शायद फॉर्म या तो कम फिल करते हैं या फिर वहां पे लास्ट ईयर लोगों ने ज्वाइन नहीं किया, दो तीन रीजन हो सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो काफी हेल्पफुल रहा, लोगों ने इस पर काफी लंबे लंबे बनाए, मैंने शॉर्ट वीडियो बनाया ये सोचने के, ये मकसद के साथ। दो बातें आपको पता चल गई, एक वो वाली एक लड़की से बात करा के आपको आइडिया मिल गया पूरा कि वो जॉब कर रही है अभी फिलहाल, है ना, छह महीने बाद उसका एलपीटी होगा, उसका कहना भी सही है, छह महीने बाद आप लैंग्वेज सीख जाते हो, दो राउंड है आपके पास, तो ये चुनाव अब आपका है। अब आज के बाद इस पे वीडियो देखना बंद करो and start doing preparation. All the best. बाकी मेरा फाउंडेशन कोर्स केवल वन डबल नाइन, इससे और बढ़कर एक टीचर क्या कर सकता है। सदियों तक याद रखा जाएगा ये कि एक बंदा था जो निस्वार्थ भाव से सिर्फ आपके लिए काम कर रहा था। उसका मकसद पैसे कमाना नहीं, उसका मकसद था लोगों के बीच में रह के उनका सिलेक्शन कराना, उनसे दुआएं लेना और उनको ये बताना कि इस दुनिया में अगर चाह है तो राह भी है। ऑल द बेस्ट, जय हिंद। और प्यारा सा कमेंट कीजिएगा इस वीडियो के नीचे, ये वीडियो आपको कितना इन्फॉर्मेटिव लगा। जय हिंद।